विशाखा की दृढ़ श्रद्धा। विशाखा अंग जनपद के भद्य नगर में जन्मी थी। पिता का नाम धनंजय और माता का नाम सुमना था। एक बार सेल ब्राह्मण के निमंत्रण पर बहुत से भिक्षुओं सहित तथागत बुद्ध ने भद्य की यात्रा की। सेल ब्राह्मण की पोती विशाखा की आयु उस समय सात वर्ष की थी। यद्यपि विशाखा की आयु केवल सात वर्ष की ही थी, तब भी उसने भगवान बुद्ध के दर्शन करने की इच्छा प्रकट की। मेंढक ने उसे अनुज्ञा दे दी कि वह तथागत के दर्शन कर आए। साथ के लिए उसने पाँच सौ साथी, पाँच सौ दास और पाँच सौ रथ भी दिए। रथ को कुछ दूरी पर खड़ा करके वह पैदल तथागत के पास पहुँची। भगवान बुद्ध ने उसे धर्म का उपदेश दिया और वह उनकी गृहस्थ शिष्या अर्थात उपासिका बन गई। इसके बाद पंद्रह दिन तक मेंढक भगवान बुद्ध और उनके भिक्षु संघ को प्रतिदिन निमंत्रित करके भोजन कराता था। अंत में जब प्रसेनजित के कहने पर बिंबिसार ने धनंजय को कौशल जनपद में रहने के लिए भेज दिया तो विशाखा भी अपने माता पिता के साथ गई और साकेत में रहने लगी। श्रावस्ती का एक सेठ था, नाम था मिगार। वह अपने पुण्यवर्धन नामक पुत्र का विवाह करना चाहता था। उसने कुछ लोगों को योग्य लड़की खोज में भेज रखा था। लड़की की खोज करने वाली मंडली घूमते घूमते साकेत आ पहुँची। उन्होंने देखा कि किसी त्योहार के दिन विशाखा सरोवर पर स्नान करने जा रही है। उसी समय ज़ोर की वर्षा आई। विशाखा की सखियाँ भाग खड़ी हुई, लेकिन विशाखा नहीं भागी। वह अपनी समान गति से चलती हुई उस जगह जा पहुँची जहाँ मिगार के दूत खड़े थे। उन्होंने उससे पूछा, तूने दौड़कर अपने कपड़े क्यों नहीं बचाए?
उसने उत्तर दिया कि उसके पास कपड़ों की कमी नहीं है, किंतु दौड़ने से फिसल कर गिर पड़ने और अंग भंग हो जाने तक का डर रहता है। अविवाहित लड़कियाँ, वह बोली, उस सामान की तरह से है जो बिक्री के लिए रखा है, उनकी शक्ल सूरत ठीक रहनी चाहिए, जिन्हें उसके सौंदर्य ने पहले ही प्रभावित कर दिया था, वे उसकी बुद्धि से और भी प्रभावित हुए। दूतों ने उसे एक पुण्य गुच्छ भेंट किया, जो विवाह के प्रस्ताव का प्रतीक था, स्वीकृत हुआ। विशाखा के घर लौटने पर दूत भी पीछे पीछे घर आए। उन्होंने पुष्पवर्धन से विवाह करने का प्रस्ताव विशाखा के पिता धनंजय के सम्मुख उपस्थित किया। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ और पत्रों की अदला बदली द्वारा स्थिर हुआ। जब राजा प्रसेनजित ने सुना तो उसने साथ साकेत चलने के लिए कहा। यह असाधारण सम्मान की बात थी। धनंजय ने राजा, उसके राजाधिकारियों, मिगार, पुण्यवर्धन तथा सब बारातियों का बड़ा ही आदर सत्कार किया। आतिथ्य में किसी तरह की कमी न होने दी। वधू के लिए गहने बनाने को पाँच सौ सुनार नियुक्त किए गए। धनंजय ने अपनी लड़की के दहेज में धन से भरी पाँच सौ गाड़ियाँ तथा सोने और पशुओं से भरी पाँच सौ गाड़ियाँ दी। जब विशाखा के विदा होने का समय आया तो धनंजय ने उसे दस उपदेश दिए, जिन्हें मिकान ने भी साथ के कमरे में ही होने के कारण सुन लिया। ये दस उपदेश थे। नंबर एक, घर की आग बाहर नहीं जाने देना। नंबर दो, बाहर की आग घर में नहीं आने देना। नंबर तीन, जो बदले में दे उन्हें ही देना, जो बदले में। नंबर चार, जो बदले में न दे उन्हें नहीं देना। नंबर पाँच, जो दे उसे देना। नंबर छः, जो नहीं दे उसे न देना। नंबर सात, प्रसन्नतापूर्वक बैठना। नंबर आठ, प्रसन्नतापूर्वक खाना पीना। नंबर नौ, आग को संभालना तथा नंबर दस, गृह देवताओं का सम्मान करना। दूसरे दिन धनंजय ने आठ गृहस्थों को अपनी लड़की के गुण दोषों का विवेचन करने के लिए नियुक्त किया और उनका कर्तव्य था कि यदि विशाखा पर कोई आरोप लगाया जाए तो उसकी जाँच करें। मिगार चाहता था कि उसकी पुत्रवधू को श्रावस्ती की जनता देखे। लोग सड़क के दोनों ओर खड़े थे और विशाखा ने रथ में खड़े खड़े श्रावस्ती में प्रवेश किया। जनता ने उस पर से तरह तरह की चीज़ें न्यौछावर की, किंतु वे सभी चीज़ें उसने लोगों में बांट दी। मिगार निगंठों का उपासक था। विशाखा के घर पर आने के बाद शीघ्र ही उसने उन्हें बुला भेजा। उनके आने पर मिगार ने विशाखा को उनका स्वागत करने के लिए कहा, लेकिन उनकी नग्नता देखकर ही विशाखा उद्विग्न हो गई। उसने उनके प्रति सम्मान प्रदर्शित करने से इनकार कर दिया। निगंठों ने आग्रह किया कि विशाखा को वापस भेज दिया जाए, किंतु मिगार ने प्रतीक्षा करना उचित समझा। एक दिन जब मिगार खा रहा था और विशाखा पास खड़ी पंखा झल रही थी, घर के बाहर एक भिक्षु खड़ा दिखाई दिया। विशाखा एक ओर हट गई कि मिगार की नज़र उस पर पड़ जाए, लेकिन मिगार ने भिक्षु की ओर देखा तक नहीं। वह अपना खाना खाता रहा। यह देख विशाखा ने भिक्षु से कहा, भंते आगे बढ़ जाएँ, मेरा ससुर बासी खाना खाता है। मिगार को बहुत क्रोध आया। उसने उसे वापिस भेजना चाहा, किंतु विशाखा के कहने पर मामला उन आठ पंचों के सामने उपस्थित किया गया। विशाखा के विरुद्ध जितने भी आरोप लगाए गए थे, उन्होंने उन सब की जाँच की, किंतु विशाखा को निर्दोष पाया। विकास विशाखा ने तब आज्ञा दी कि उसे उसके पिता के घर भिजवाने की तैयारी की जाए। तब मिगार और उसकी पत्नी ने क्षमा मांगी। विशाखा ने इस शर्त पर रहना स्वीकार किया कि मिगार भगवान बुद्ध और उनके भिक्षुओं को घर पर निमंत्रित करेगा। यह उसने किया, किंतु निगंठों के दबाव के कारण उसने तथागत को भोजन कराने का काम विशाखा को ही सौंपा। अपने पर्दे की ओर से तथागत का प्रवचन सुनता रहा। उस प्रवचन का उस पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि वह उपासक हो गया। यह विशाखा के प्रति अत्यंत कृतज्ञ था। इसके बाद से वह उसको अपनी माता के समान समझने लगा और उसी प्रकार आदर सत्कार करने लगा। इसीलिए इसके बाद से विशाखा का नाम मिगार माता पड़ गया। विशाखा की ऐसी ही दृढ़ सिद्धा थी। नमो बुद्धाय।